राम राम किसान भाइयों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग सदैव सुखी और संपन्न हो। VP COW LOVER चैनल की तरफ से आप सभी अन्नदाताओं के चरणों में नमस्कार। मेरे प्यारे साथियों, VP COW LOVER चैनल पर आप लोगों का दिल से स्वागत है। बहुत बहुत धन्यवाद जो कि आप लोग हमें इतना सपोर्ट और प्यार देते हैं। तो आज का टॉपिक है मेरे साथियों कि हमारे पशु या पशुओं के बच्चे, मोस्टली गाय, गाय और गायों के बच्चे, बछड़े बछिया एक हरकत करते हैं। वो कौन सी हरकत करते हैं? हमारे घर के बच्चे कुछ ऐसे प्रोडक्ट लेकर आते हैं दुकान से, मार्केट से, जो पन्नी में पैक होते हैं। उन्होंने खाया, मटेरियल खा लिया, उनके कुरकुरे हुए हैं या फिर टेढ़े मेढ़े बहुत से प्रोडक्ट होते हैं जो खा लिए, खाने के बाद में वो पन्नी वहीं छोड़ दी। वो पन्नी उड़ते उड़ते कहाँ हमारे पशुओं के पास, हमारी गाय के पास पहुँच गई। गाय उस पन्नी को खा गई, या कोई कपड़ा पहुंच गया, कपड़ा खा लिया, प्लास्टिक पहुंच गई, प्लास्टिक खा ली। हम तब जान पाते हैं कि जब हमारा पशु बिल्कुल खाना पीना छोड़ देता है, उसकी पेशाब बंद हो जाती है, तब हम जान पाते हैं कि हमारे पशु ने कुछ ऐसी चीज़ खा ली है जिससे कि ये जुगाली भी नहीं कर पा रहा और पेट भी इसका फूल रहा है, बुरी तरीक़ा से इसे अपच हो गई और ये मरने की स्थिति में पहुंच गया। तब हम जान पाते हैं कि इसने कोई ना कोई लफड़ा वाली चीज़ खाई है। तो आज मैं उसी विषय पर चर्चा करने आया हूं आप लोगों के सामने कि जब हमारा पशु पन्नी खा लेता है, कपड़े खा लेता है, प्लास्टिक खा लेता है, रस्सी खा लेता है, तो उसके जो पेट होता है, पेट में इस तरीके से बड़ा पाँच पाँच छः छः किलो के डेल बन जाते हैं, गोल गोल लड्डू जैसे बन जाते हैं। वहाँ पर एक लड्डू इकट्ठा हो जाएगा, प्लास्टिक का है, कपड़े का इकट्ठा हो जाएगा। फिर कोई भी ऐसा सॉल्यूशन नहीं है जिसे हम निकाल सकें बिना ऑपरेशन के। अब तक तो ऑपरेशन के द्वारा ही उनके अंदर की प्लास्टिक जो उनके पेट से बाहर निकाल दी जाती थी, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आज मैं वह फार्मूला लेकर आया हुआ हूँ कि आपकी गाय ने प्लास्टिक खा ली है या फिर पन्नी खा ली है, कपड़ा खा लिया है, या कोई भी चीज़ का गुजीटा बन गया है, उसके पेट में इकट्ठा हो गया है, उसे हम बिना ऑपरेशन के कैसे निकालें। तो चलते हैं, वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, आपको 500 ग्राम मट्ठा लेना है। मट्ठा छाछ, चाहे वो गाय का होना चाहिए या भैंस का, किसी का भी 500 ग्राम मट्ठा। 50 ग्राम लेनी है आपको लाल फिटकरी, 50 ग्राम। अगले नंबर पर 50 ग्राम लेना है आपको सेंधा नमक।
50 ग्राम अलसी साबुत, जो अलसी सभी लोग जानते होंगे, अलसी साबुत लेनी है। अब इसमें 100 ग्राम अरंडी का तेल, 100 ग्राम नीम का तेल, इन सब चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है, सबको मिक्स कर लेना है। मट्ठा है ही हमारे पास, इनमें लिक्विड एक बन जाएगा। इस लिक्विड को हमें केवल 3 दिन प्रयोग करना है। ये जितना भी मटेरियल हमने बताया है वह केवल 2 खुराक हैं। इसमें से 2 खुराक बनेगी, एक खुराक सुबह को बनेगी और एक खुराक शाम के लिए, इतने की। और इसी के रेशियो के अनुसार आप 3 दिन का मटेरियल तैयार कर लीजिएगा। 3 दिन जब आप ये खिला लेंगे तो खिलाने पर क्या है, एक ऐसी क्रिया अंदर पेट में होगी, जो भी यानी कि मटेरियल भरा होगा, प्लास्टिक वगैरह, वो एकदम लड्डू जैसा बन जाता है। लड्डू जैसा बनने की अपेक्षा वो बिखरने लगेगा और पशु हमारा जुगाली करने लगेगा। लेकिन वो निकलेगा कैसे? गोबर में नहीं निकलेगा, वह जुगाली करते टाइम पर मुंह से निकाल देगा। जितना भी मटेरियल होगा, प्लास्टिक, कपड़ा, रबड़ जो भी होगी, वो सारी चीज़ें जुगाली करते टाइम पर हमारा पशु, गाय हो, बछड़ा हो, बछिया, वो मुंह से बाहर निकाल देगा। और यदि आप ये फार्मूला नहीं करना चाहते हैं फिर तो आपको किसी अच्छे चिकित्सक को बुलाना पड़ेगा, जिससे पेट का ऑपरेशन होगा। ऑपरेशन होने के बाद में निकालना, उसमें काफ़ी महंगा पड़ेगा और पशु भी काफ़ी दिक्कत का सामना करना करेगा। और यदि इन केस ऑफ फ्यूचर आपके पशुओं को किसी भी प्रकार की कोई बीमारी समस्या होती है तो आप हमारे इस नंबर पर 24 घंटे व्हाट्सएप कर सकते हैं। अपनी समस्या लिख करके हम आपकी समस्या के अनुसार आपके लिए एक नया वीडियो बनाकर प्रोवाइड कराएंगे, जिससे आपके पशुओं की समस्या का समाधान होगा। और यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, जिससे हमारी अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और फिर मिलता हूं जल्दी एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय राम जी की।